Question number seven complex numbers exercise 5.2 class 11 से लिया गया है। Convert the complex number root three plus iota into polar form. तो इसमें रूट थ्री प्लस आयोटा को जो है इसको मिश्रित जो है संख्या में प्रदर्शित करना है। तो यहाँ पर जो आपको जेड दे रखा है वो है रूट थ्री प्लस आयोटा। तो इसमें जो है root three constant term real side है और आयोटा का जो है वो इमेजिनरी साइड है। तो आर कॉस थीटा प्लस में r iota r sine theta जो है इसके इक्वल रखेंगे। तो कंपेयर करते हैं तो r cos theta root three के बराबर होता है और आर साइन थीटा जो है वो वन के इक्वल होगा क्योंकि आयोटा का कोफिशिएंट जो है वो वन है, तो आर साइन थीटा हुआ वन। तो अब ये सेकंड इक्वेशन हो गई। तो हमने क्या करना है, अब cos square theta plus sine square theta one होता है, इसलिए हम दोनों का स्क्वायर करके ऐड कर देंगे। तो squaring and adding one and two, तो हमारे को जो है इससे आइडेंटिटी को जो है सिंपल चेंज करके हम आर की डायरेक्ट वैल्यू निकाल सकते हैं। तो आर कॉस थीटा का स्क्वायर हो जाएगा r square cos square theta और आर साइन थीटा का स्क्वायर हो जाएगा r square sine square theta. Root three का स्क्वायर हो जाएगा थ्री और वन का स्क्वायर हो गया वन। तो आर स्क्वायर जो है वो कॉमन ले लेंगे लेफ्ट साइड से, तो आर स्क्वायर बाहर आ जाएगा, अंदर आ गया cos square theta plus sine square theta और थ्री प्लस वन जो है वो फोर के इक्वल हो गया। तो cos square theta plus sine square theta one के इक्वल हो गया, तो आर स्क्वायर ये हो गया वन इक्वल टू फोर, तो r square is equal to four हुआ, तो आर जो है वो टू के इक्वल होता है। तो इस तरह से आर की वैल्यू हमारे पास आ गई है। अब हमें थीटा की वैल्यू भी निकालनी है। तो जो है यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कॉस थीटा और साइन थीटा दोनों की वैल्यू पॉजिटिव आ रही है, यानी कि दोनों जो हैं पॉजिटिव किसी क्वाड्रेंट में होंगे और दोनों कॉमनली पॉजिटिव होते हैं फर्स्ट क्वाड्रेंट में। चलो इसको चेक भी कर लेते हैं। Dividing second by one we get r sine theta upon में आर कॉस थीटा, इसको हम करेंगे तो दूसरी साइड में आ जाएगा वन अपॉन में रूट थ्री, और वन अपॉन में रूट थ्री की वैल्यू हमारे को पता है वो हो जाती है आपकी पाई बाय सिक्स के इक्वल। तो ये हो गया tan pi by six, tan r one by root three जो है टेन की वैल्यू होती है टेन पाई बाय सिक्स पे, यानी कि टेन थर्टी डिग्री पे। तो इस तरह से आप जो है इसमें देख रहे हैं कि थीटा जो है वो पाई बाय सिक्स के इक्वल है। आप इसको कंफर्म भी कर सकते हैं क्योंकि कॉस आर की जगह हमने जो है टू रखा तो two cos theta is equal to जो है रूट थ्री, और तो कॉस थीटा जो है रूट थ्री बाय टू हो जाएगा, और जो है root three by two cos की वैल्यू होती है वो जो है होती है कॉस थर्टी पे। इसी तरह two sine theta is equal to one, तो साइन थीटा हो जाएगा वन बाई टू, तो वन बाई टू थीटा की वैल्यू होती है वो भी होती है थर्टी पे, यानी कि पाई बाई सिक्स पे। और दोनों की वैल्यू पॉजिटिव है, कॉस थीटा पॉजिटिव होता है आप जो देख रहे हैं वो होगा फर्स्ट में और फोर्थ में, फर्स्ट क्वाड्रेंट में या फोर्थ क्वाड्रेंट में। और साइन थीटा पॉजिटिव होता है फर्स्ट क्वाड्रेंट में या फिर सेकंड क्वाड्रेंट में। तो साइन थीटा के पॉजिटिव होने का फील्ड है फर्स्ट क्वाड्रेंट, सेकंड क्वाड्रेंट, तो कॉमन फील्ड हुआ वन फर्स्ट क्वाड्रेंट। तो इसका मतलब ये थीटा जो है पाई बाय सिक्स ही रहेगा। तो इसका मतलब हमारे पास जो पोलर फॉर्म हम बनाना चाह रहे हैं उसमें आर जो है वो होगा हमारा टू और थीटा होगा पाई बाय सिक्स। तो जेड हो जाएगा r cos theta plus iota sine theta की जो फॉर्म है इसमें आर की वैल्यू हमने रख दी टू और थीटा की वैल्यू रख दी पाई बाय सिक्स। तो ये जो हो गया टू ब्रैकेट में cos pi by six plus में आयोटा साइन पाई बाय सिक्स। उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन खूब अच्छे से समझ में आ गया होगा। मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल the maths gurudev को सब्सक्राइब करें और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।